जय माता दी, welcome to my channel. Happy Karva Chauth सभी बहन बेटियों को, माताओं को, सभी को करवा चौथ की बहुत सारी शुभकामनाएं। आज मैं आपको बताऊंगी करवा चौथ पर मेहंदी क्यों खास महत्व रखती है। करवा चौथ पर गणेश भगवान की, माता गौरा की, शंकर भगवान और कार्तिकेय भगवान की पूजा की जाती है और माता गौरी का बेहद ही खास पसंदीदा श्रृंगार होता है मेहंदी। हरी मेहंदी जो पत्तों से पीस कर बनाई जाती है वे बहुत लाभदायक होती है। तो प्रेग्नेंट महिलाओं को मेहंदी क्यों नहीं लगानी चाहिए? क्योंकि केमिकल वाली मेहंदी आती है जो नुकसान देती है। इसलिए अगर प्रेगनेंसी में मेहंदी लगाएं तो पत्ते वाली पीस कर देसी मेहंदी लगाएं, नहीं तो मेहंदी नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि इसकी खुशबू से भी प्रेग्नेंट महिलाओं पर थोड़ा सा आसुरी शक्तियों का प्रभाव ना हो जाए, इसलिए मेहंदी के लिए मना करते हैं। सोलह श्रृंगार में मेहंदी आती है, इसलिए क्योंकि शास्त्रों में लिखा हुआ है सोलह श्रृंगार में मेहंदी का खास महत्व है। माता गौरी पर मेहंदी चढ़ाई जाती है, उनका पसंदीदा श्रृंगार है। कनॉट प्लेस दिल्ली में जो हमारे हनुमान जी का मंदिर है वहाँ मेहंदी का बहुत प्रचलन है, वहीं से मेहंदी का प्रचलन शुरू हुआ था। मेहंदी हनुमान जी का भी प्रसाद है, उनको बहुत प्रिय है। और मेहंदी पर जब हम मेहंदी लगाते हैं करवा चौथ पर या शादी में लगाते हैं तो दुल्हन हो या करवा चौथ की मेहंदी हो, अपने पार्टनर का नाम अवश्य लिखना चाहिए। कहते हैं कि पार्टनर का नाम लिखने से पार्टनर मुट्ठी में रहता है, आपकी बात मानता है और दोनों में प्यार गहरा रहता है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि करवा चौथ पर मेहंदी क्यों लगानी चाहिए, क्या इसका महत्व होता है। सोलह श्रृंगार में खास महत्व रखती है मेहंदी। और अपने हमें श्रृंगार में जब मेहंदी लगाते हैं तो अपने मेहंदी भी खास लोगों से ही लगवानी चाहिए। कई लोग कहीं से भी मेहंदी लगवा लेते हैं। मेहंदी पूजी जाती है, मेहंदी और महावर सोलह श्रृंगार में आती है, उसको पूजा जाता है, उसका खास महत्व होता है। इसलिए कहीं भी मेहंदी ऐसे लगा कर चौराहों से या रास्तों से ऐसे आना नहीं चाहिए और हर किसी से मेहंदी नहीं लगवानी चाहिए, चाहे आप थोड़ी सी मेहंदी अपने घर में ही लगा लें। तो करवा चौथ पर कुंवारी कन्याएं भी मेहंदी लगा लेती हैं अनुकूल पति की प्राप्ति के लिए। और अपने जब ये व्रत रखती हैं तो तारों को देखकर व्रत रख खोलती हैं, अपना चंद्रमा को देखकर खोलती हैं। वैसे चंद्रमा की ही पूजा की जाती है, मेहंदी का खास महत्व होता है। तो करवा चौथ के पर्व पर महिलाएं श्रृंगार करती हैं, हाथों में मेहंदी लगाती हैं, बहुत शुभ माना जाता है, सौभाग्य अपने सौभाग्य का प्रतीक माना जाता है, सजती संवरती हैं, इसलिए व्रत में मेहंदी खास महत्व रखती है। करवा चौथ से पहले ही मेहंदी लगा लेनी चाहिए, दो दिन पहले लगा लेनी चाहिए, इसका बहुत अच्छा कलर आता है और आपका श्रृंगार और सुंदर लगता है। तो मैंने आपको खास जानकारी दी थी कि सुहागिन महिलाओं को सोलह श्रृंगार में मेहंदी क्यों लगानी चाहिए, क्योंकि इसका सोलह श्रृंगार में बहुत अहम भूमिका होती है। इस व्रत में अगर कोई महिला मेहंदी नहीं लगाती है तो उसका व्रत अधूरा माना जाता है। इसी वजह से करवा चौथ के लिए महिलाएं सजने संवरने के अतिरिक्त मेहंदी भी लगाती हैं। I hope कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। टिल then bye bye, जय माता दी।